इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Dr Willmar Schwabe Germany Croton Tiglium यह एक शक्तिशाली होम्योपैथिक उपचार है जो दस्त, त्वचा की समस्याओं और गर्मियों के लक्षणों में मदद कर सकता है। ये रस विषाक्तता के लिए एक अच्छा मारक है क्योंकि इसका त्वचा और श्लेष्म झिल्ली पर एक मजबूत प्रभाव पड़ता है। साथ ही चेहरे की त्वचा और अन्न प्रणाली में जलन वाले बाहरी जननांगों के लिए एक अधिमान्य आकर्षण होता है। इसका उपयोग दबाने वाले सिरदर्द, दानेदार पलकें, कॉर्निया पर फुंसी, रात के समय मूत्र, झागदार अस्थमा, सूजे हुए स्तन और खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, ये रस विषाक्तता के लिए एक प्रभावी मारक है। दो, मल त्यागने की लगातार इच्छा को कम करने में मदद करता है। तीन, यह आपको पित्ताशय की समस्याओं, पेट के दर्द और अवरुद्ध आंतों के इलाज में मदद कर सकता है। चार, यह मांसपेशियों और जोड़ों के दर्द यानी कि गठिया, गठिया, तंत्रिका दर्द यानी कि नसों का दर्द और ब्रोंकाइटिस में भी मदद कर सकता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।